हालो एवरिवन वेलकम बेक टू पर्चम और मैं पूजा आज हम डिसकस करेंगे दिल्ली सल्तनत का लास्ट पार्ट पार्ट नमबर फोर जहां पे हम सहीर डाइनिस्ट्री और लोधी डाइनिस्ट्री के बारे में बात करेंगे जैसे कि मैंने आपको सिखाया था कि मुहमद गौरी के जाने के बाद भारत में दिल्ली सल्तनत की शुरूआत होती है और दिल्ली सल्तनत पे पांच राजवन्च होते हैं सबसे पहले सलेव डाइनिस्ट्री थी उसके बाद खिलजी थी खिलजी सबसे कम समय तक रही 30 सालों त उसके बाद तुगलक डाइनिस्ट्री आए जिसने सबसे लंबे समय तक भारत में रूल किया 94 यर्स फॉर्थ नमर पे सायद और फिफ्थ नमर पे लो दिये तो आज हम दिल्ली सल्तनत को खतम कर लेंगे और अगली सेशन से हम मुगल सल्तनत की शुरूआत करेंगे लेकिन उसके पहले एक रिवीजन टेस्ट भी आपका लिया जाएगा तो अभी तक जितनी भी इंफिमेशन आपको दी गई है दिल्ली सल्तनत के बारे में उसे रिवाइस करें और अपना टेस्ट ले कि क्या आपका स्कोर रह रह रहा है अच्छा अब रही बात पीडियेफ की तो की वेबसाइट पर जाके आप पीडियाफ ले सकते हैं तो आएए शुरुआत करते हैं सयद वंश के बारे में सयद डिल्ली सल्तनत की फोर्थ नमर की डिल्ली जिसने 1414 से लेके 1451 तक डिल्ली पर रूल किया अच्छा आप लोग ने तुगलक के समय का भी भारत देखा होग ना ही सयदों ने तुगलकों की तरह बहुत जादा administrative work किया, welfare के काम किये, नहर कुए, etc. ऐसा कुछ भी नहीं किया, बहुत ही शान तरीके से सयद डाइनस्ट्री निकल जाएगी, ऐसा कुछ भी नोंने बहुत ही खासम खास काम नहीं किया है, तो आई हम शुरुआत करते हैं सयद डाइनस्ट्री के बारे में, देकर उसके पहले जान लेते हैं, सयद डाइनस्ट्री में चार राजे हुए, चार king हुए, पौन कौन से? किर्जखा, उसके अद मुबारक शाह, महंमबर शाह और आलम शाह, ये चार राजा जो थे, वो सयद डाइनस्ट्री से बलॉंग क और काफी खासम खास व्यक्ति थे फिरोश्या तुगलग के लेकिन फिरोश्या तुगलग की डैथ होने के बाद खिर्ज खां को भी अरेस्ट कर लिया जाता है लेकिन किसी तरीके से चंगुल से भागने में सक्सेस्फुल हो जाते हैं और 1398 में जब तैमूर लंग भारत पर ह इसको जाते हैं दीवानी अधिकार देके जाते हैं खिर्ज खां को इस तरीके से खिर्ज खां सेयर डाइनस्टी की शुरुआत करते हैं अब इन्होंने सेयद नाम ही क्यों चुना तो सेयद का मतलब होता है पैगंबर मुहम्मद सहाब का वंसट यह सेयद लोग जो थे वो मुहम्मद सहाब को अपना वंसट मतलब खुद को इनका वंसट समझते थे ऐसा मैं नहीं कह रही हूँ ऐसा एक पुस्ता के जिसमें लिखा हुआ है दतारी के मुबारक साही यह पुस्ता क्या ही आग विन ने लिखी है और इस बुग में ही आपको सेयर डाइनस्टी के बार कब बीख रूलर की तरहा है नहीं किया हमेशा एक यहे की ऑपолн के घाम को दो बॉर दिया थे रूप में एन्हें काम किया कभी बीज़गा को बुगि 7 नहीं बैठेकों खिर्ज खां को 100 मोल के दवारा है आपको मैंने बताया दिपालपूर लाहार मुल्तान की दिवानी अ तुगलकाल से जु सिक्के चले आ है थे वही continue थे उसके अलावर भीने नए शिक्के में भी अपना नाम नहीं लिखवाया चैमॉल लनक की डैथ होनी के बाद भी इन्होंँने revenue भेजना बंद नहीं किया तैमॉल लंक के बेटे शारुक को है Ve או यह revenue भेजते रहे इस तरीके से कभी ना ये सुल्तान की गद्दी पर वेठे ना सुल्तान का टाइटल लिया और ना ही अपने नाम के सिक्के चलाए इनका अचीफमेंट ए था कि इन्होंने सूरत दिलापुर पंजाब के एरिया पे कंट्रोल किया लेकिन उनके हाँ से दक्कन, बिहार, जोनपुर, मालवा ये सभी एरिया निकल गए और 1421 में ही खिर्जखां की डैथ हो जाती है खिर्जखां सेयर डाइनिस्टी का सबसे पावरफुल रूलर है इसके बाद के रूलर जो है वो इतने पावरफुल नहीं है और धीरे-धीरे सयर डाइनिस्टी खतम होना शुरू हो जाती है इनके बेटे का नाम देख लेते हैं मुबारक शाह 1421 से लेकि 1434 AD के बीच में मुबारक शाह खिर्ज खां के बाद गदी पे बैठते हैं लेकिन रहीयत आला की टाइटल से खुश नहीं है ये अपने आपको सुल्तान का टाइटल देते हैं 37 जो तुगलग बंच के और उसके अलाबा तैमूर लंग और शारू के सिक्के चल रहा है उनको भी बंद करवाते हैं अपने नाम का खुदवा बढ़वाते हैं और अपने नाम के सिक्के भी मुबारक शाह के दौरा जारी किये जाते हैं इसके अलाबा 1433 AD में मुबारक शाह जो होते हैं व्यमना दादी के किनारे एक शहर भी बसवाते हैं का नाम होता है मुबारकाबाद इनफेक्ट याहिया बिन जो है जिसने ये पुस्तक लिखिये तारी के मुबारक साही इस पुस्तक के लेखक को भी सनरक्षा देने का काम किस ने किया है मुबारक साहा नहीं किया है ठीक है मुबारक साहा की डेथ के 1434 में हो जाती है और इनका क कोई बेटा नहीं होता है तो अमीर वर्ग होता है और ये लोग सभी लोग सडियंत करके सरवर उल मुल्क के दौरा जो है मुबारक सहा को मार दिया जाता है और मुबारक सहा की डैथ के बाद मुहमबश यहां गदी पे बैठते हैं और सर्वल उल्मुल्क और अमीर वर्ग जो लोग होते हैं वो मुहम्मद शाह को गदी पे बिठालते हैं 1434 से 1445 के बीच में जैसे कि आप लोग पढ़ते हैं कि प्राइम मिनिस्टर के पास सारी एग्जेकेटिव पावर होती है और नाम मात्र का एग्जेकेटिव कौन होता है प्रेसिजेंट आफ इंडिया होता है जाप लोग ने पॉलिटी में पढ़ा होगा यही मसला यहां पर भी है नाम मात्र का राजा मुहम्मद शाहा है उसके अलावा सारी एग्जेकेटिव पावर सारा कंट्रोल किसके पास है सर्वर उल्मुल्क के पास है तो मालबा के राजा को हराने के लिए सरहिंद और लाहर का एक गवर्नर था बहलोल लोदी उसको ये इन्वाइट करते हैं तो बहलोल लोदी आते हैं और मालबा के राजा को हराते हैं तो ये मुहमबश शाह जो होते हैं वो बहुत खुश हो जाते हैं अपने बेटे का title देते हैं बहलो लोधी को और खाने खाना का title भी बहलो लोधी को दिया जाता है मुहमबश शाह के दुआरा और 1445 में मुहमबश शाह की डैथ हो जाती है इसके बाद इनकी बेटे गदी पर बैठते हैं जिनका नाम है अलाउदी शाहा एक्चल इनका नेम आलामशाह होता है और ये अलाउदीन का title लेकि अलाउदीन आलामशाह के नाम से गदी पर बैठते हैं 1445 से 1457 तक ये सरियर डैनिस्ट्री के अंतिम राजा है लास्ट रूरल है और जब इनके बारे में हम पढ़ते हैं थो हमको लगता है कि आलमशाह नाम ना होके इनका नाम आरामशाह होना चाहिए था इन्होंने कुछ भी नहीं किया कैसे कुछ नहीं किया अब एक दिन ये बदायू घूमने जाते हैं तो इनको बदायू बहुत अच्छा लग जाता है तो वही रहना लगते हैं दिल्ली से अपनी capital बदायू शिफ्ट कर लेते हैं ये ना इनको कोई मतलब नहीं दिल्ली से त बदायू शिफ्ट कर लेते हैं और जब दिल्ली में बहुत जादा अशांती हो जाती है लोग बहुत गुस्से में होते हैं कोई भी राजविवस्था वहां नहीं होती है तो बहलो लोधी को दिल्ली में बलाया जाता है कि आके आप कंडिशन को समाली तो 1451 में बहलो लोधी दिल्ली आते हैं दिल्ली में अपने आपको सुल्तान डिकलियर कर देते हैं वहां पे साशन करने लगते हैं और ये भाई साब जो है आलमशा वो बदायू में है ओके कोई दिक्कत नहीं आप राजपार्ट समालो मुझे तो बदायू अच्छा लग रहा है मैं तो वहीं रह लोधी जो राजवंश है वो दिल्ली सल्तनत का लास्ट राजवंश है लोधी डाइनस्ट्री इसके बाद मुगल सल्तनत की शुरूआत होती है 1451 से 1526 के बीच में इनोंने रूल किया था और लोधी डाइनस्ट्री में बेसिकली तीन राजा हुए बहलोल लोधी, सिकंदर लोधी और इबराहिम लोधी आए हम बात करते हैं सबसे पहले बहलोल लोधी के बारे में 1451 से 1489 एडी के बीच में लास्ट डाइनस्ट्री ओफ दिल्ली सल्तनत तो बहलोल लोधी जो है सुल्तान बनने से पहले मैंने आपको बताया सरहिंद और सुब गवर्नर थे सरहिंद जो सबसे महातपूर्ण विजय थी वो गॉलियर की विजय थी और जो गॉलियर का फोर्ट विजय करके वो लॉट रहे थे गॉलियर के किले को जीत के वो लॉट रहे थे तो रास्ते में बीमार पड़ जाते और इनकी डेथ हो जाती है बहलोल लोधी की बहलोल लोधी एक ब पेटे शिकंदर लोधी गद्धी में बैठते हैं 1489 से 1517 तग इनका एक्च्वल नाम निजाम शहा होता है लेकिन इस सुल्तान सिकंदर शहा के टाइटल के साथ गद्धी पे बैठते हैं लेकिन अमीर वर्ग और दिल्ली की सल्तनत इनको उस तरही के से राजा मानने से मना कर देती है reason is that कि इनकी जो मदर होती है वो हिंदू होती है तो इसलिए ये हिंदू के खिलाफ बहुत जादा कठोर पॉलिसी बनाते हैं जजिया इंपोस करते हैं तीर थी आत्रा पे जाने के लिए टेक्सिस इंपोस करते हैं हिंदूओं पे क्योंकि इनकी माता हिंदू है अगलाबा ये जो जुलूस निकालने पर मना कर देते हैं और जो महिलाए मजार वगयरा पर इवादत करने जाती है उन पर प्रतिबंद लगा देते हैं तो ये सारे काम सिकंदर लोदी की द्वारा ही किये गए जमीन को मापन करने के लिए एक नया मैजरमेंट यूनेट नि revenue आया उन सब की जाच करने का काम भी शिकंदर लोधी करते थे इन्होंने आगरा सहर बसाया था आगरा सहर की स्थापना जो है वो सिकंदर लोधी नहीं की थी और इसके अलावा दिल्ली से अपनी क्यापिटल को यह आगरा शिफ्ट करके ले गए थे सिकंदर लोधी आप लोगने अकपर के टॉम के बारे में सुना होगा वोगने सिकंदर अबाद में है तो सिकंदर अबाद जो जगह है वो भी सिकंदर लोधी के नाम पर सिकंदर सहा लोधी के नाम पर ही पढ़ी है इसके लबब ये जो थे ये music के बड़े शौकीन थे इसलिए इनका जो relation वो सहनाई से रहा है ये सहनाई बजाते थे और इनका music work है वो लhजाती सिकंदर शाही में आपको इनका music work देखने को मिलता है साती साती गुल्रुखी नाम से Persian language में poet भी लिखा करते थे कवीताई भी लिखा करते थे तो गुलरुखी कवीताई किसकी है आप कहेंगे सिकंदर शाह लोधी की और 1517 में इनकी death हो जाती है इनके दो बेटे होते हैं एक इब्राहिम लोधी होता और एक जलाल लोधी होता है इब्राहिम लोधी और जलाल लोधी यहाँ पे देख लेते हैं तो इब्राहिम लोधी जलाल लोधी को मार देते हैं और पूरी दिल्ली सल्तनत पे कबज़ा कर लेते हैं तो 1517 से 1526 तक इब्राहिम लोधी का रूल रहता है लोधी डाइनस्टी में ये लोधी डाइनस्टी के साथ-साथ पूरी दिल्ली सल्तनत के अंतिम राजा होते हैं इब्राहिम लोधी इब्राहिम को आगरा का एरिया मिलता है जलाल को जौनपुर का एरिया मिलता है लेकिन इब्राहिम जलाल को मार के पूरी दिल्ली सलतार पे कबज़ा कर लेते हैं उसके बाद इब्राहिम प्लान बनाते है मेबार पे कबज़ा करने का और उस समय मिवार के राजा है राना सांगा तो राना सांगा और इब्राहिम लोदी के बीच में लडाईया होती है दो बैटल बैटल बैसेकली इब्राहिम लोदी और राना सांगा के बीच में होती है एक तो Battle of Khatoli है और दूसरा है Battle of Dholpur Battle of Khatoli 1518 में होती है और Battle of Dholpur 1519 में होता है दोनों ही Battle में Rana Sanga जीत जाते हैं और Ibrahim Lodi हार जाते हैं इसके अलावे यह बहुती क्रूर होता है बहुती कठोर पॉलिसी जो है मुस्लिम के अगेंस्ट भी यह लेकर आता है जो लाहर के गवर्नर है पंजाब लाहर के गवर्नर है दौलत खान उनके बेटे दिलावर खान के साथ भी अच्छा वहवार नहीं करता है जो बड़े बड़े ओफिसर है सीनियर कमांडर है उनको रिप्लेस करना शुरू कर देता है इसलिए अमीर वर्ग फूर इसके अगेंस्ट हो जाता है इसलिए जब बाबर इस पर हमला करता है तो अमीर वर्ग इसका साथ नहीं देता साथे साथ इसके जो चाचा है आराम शाह वो भी इसके अगेंस्ट है इसलिए दौलत खान और आराम शाह बाबर को इन्विटेशन भेशते हैं बाबर जो है वो तैमूर लंग और चंगेश खान का ही वनसज है और उसको इन्विटेशन भेशते हैं कि आप भारत और इब्राहिम लोदी को हराओ क्योंकि अभी तक ये रिकॉर्ड रहा है कि जो ये बाबर या तैमूर लंग ये चंगेश खान जो होते हैं वो आते हैं, हमला करते हैं, प्रॉपर्टी को लूटते हैं, संपत्ती को लूटते हैं और चले जाते हैं, कभी भी रूल नहीं करते हैं तो उसी उद्देश से जो है इब्राहिम लोदी को मारने के लिए बाबर को बलाया गया था कि इब्राहिम लोदी को गद्धी से हटाएंगे और हम गद्धी में बैटेंगे लेकिन ऐसा होता नहीं है बाबर तो जीतने के बाद जाता नहीं है और वहीं पे दिल्ली सल्टनत की खातमा होता है मुगल सल्टनत के शुरुआत होती है तो इबराहिम लोधी को मारने के लिए दौलत खां के दौरा जो है वो बावर को इंविटेशन भेजा के और बावर आते हैं और बावर और इबराहिम लोधी के बीच में फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत होती है 1526 AD में पानीपत का पहला युदे 1526 में जिसमें बाबर जीत जाते हैं और इबराहिम लोधी मारे जाते हैं और इस तरीके से लोधी डाइस्टिरी का खातमा होता है और मुगल सल्टनत की शुरुआत होती है लेकिन एक खास बात इबराहिम लोधी के बारे में ये है कि दिल्ली सल्टनत की जितने भी राजा हुए या तो चौगान खेलते हुए मर गई या बीमार होके मर गई लेकिन एक मात्र राजा है इबराहिम लोधी जो युद्ध के मैदान में मरा तो दिल्ली सल्तनत का एक मातर राज़त युद्ध के मैदान में मरा वो इब्राहिम लोदी था चाहिए अब दिल्ली सल्तनत से रिलेटेट कुछ MCQ को भी हमको देख लेना चाहिए तो आईए इनका आंसर आप हमको दीजिएगा कमेंट सेक्शन में पहला कॉश्चन जौना खान के नाम पे जौनपुर सिटी बनी थी और जौना खान मोहमद बिन तुगलग का नाम था और मोहमद बिन तुगलग की आद में फिरोशा तुगलग ने सिटी को बनवाया था तो सही आंसर हो जाएगा option number B correct है चलो अगला प्रशन देखेंगे the first silver tanka of दिल्ली सल्तनत was issued by the silver tanka और जीतल ये currency किस ने लेकर आई तो दिल्ली सल्तनत के जो actual founder थे इलतमश उनके द्वारा silver का टका और जीतल लेकर आया गया था तो option B यहाँ पर भी correct हो जाएगा next question देखेंगे इबन बतूता विस्टेट इंडिया during the reason of इबन बतूता कब भारत आया तो ये मुरक्कों का आदमी था इबन बतूता और ये MBT मुहमद बिन तुगलक के कार में भारत आता है तो option number D यहाँ correct हो जाएगा during the time of Allahudin invasion बारंगल बारंगल पर हमला करते है मलिक काफूर इसको रिप्रेजेंट करता है और मलिक काफूर जो हो हजार दिनारी के राम से जाना जाता है तो उस समय बारंगल में काकिदिया डाइनिस्ट्री थी तो सही आंसर हो जाएगा option number C next who destroyed the Nalanda University in 1193 AD and burned it down किस ने Nalanda University को जला दिया तो basically Nalanda University कुमार गुप्त ने बनाई थी बिहार में इस्थे थे जहां पर अभी Buddhist conference भी होने वाली है 19th November से September से और इसको जो है वो मुहमद बिन बक्तियार काकी के दुआरा destroy कर दिया गया था तो option B यहां पर भी correct हो जाएगा तो इसी तरह के और questions के साथ आपको next session में में मिलूँगी तो preparation को अच्छी रखिएगा and thank you